हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई यूटूब चैनल, AIS Education सुराज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जैसा कि आप सभी को पता है कि इगनु ने जो एक्जामिनिशन इगनु के दिसम्बर 2020 के टर्मेन एक्जामिनिशन फरवरी 2021 में आयजित किये जाएंगे उसके लिए इगनु के official website के date sheet के particular link पे date sheet जारी करी जा चुकी है और उसे के बारे में बहुत से students को doubt अभी ये हो रही है कि जब इगनु ने उन्वे द्यारतियों को जिन्होंने जुलाई 2019 में इगनु के annual examination pattern प्रोग्राम में और जनवर 2020 में semester pattern प्रोग्राम में particular year में admission लिया था और only first year MA program के लिए और first and second year graduation program के लिए और उसके लावा जो semester program है उसके first to fifth semester जो छे semester program है उनमें admission लिया था उनको examination से particular semester के particular year के exemption दे दिया है तो अब doubt यह है कि फिर ये date sheet जारी क्यों की कही है बहुत से students की doubt है उसे के बारे में exact clarification आपको में बताऊंगा लेकिन जिससे पहले वीडियो में start करूँ जो भी students हमारा चैनल AIS education पहली बार देख रहे हैं हमारे चैनल को subscribe कर ले और bell icon पर प्रेस करना ना भूले ताकि जो भी इगनों से संबंदित वीडियो और classes हम upload करें आप लोगों तक immediately पहुंच सके तो भी देख सकते हैं आप official website पर date sheet available है फरवरी 2021 की date आप देख सकते हैं प्रोग्राम वाईजर ये वीडियो में बना चुका हूँ आई बटन में लिंक आप देख सकते हैं जिसको भी date sheet refer करना हो हमारी दूसरी वीडियो refer कर ले तो अब हम बात पर आते हैं तो जैसा कि आप सभी को पता है कि इनुमें साल में दो बार admission होते हैं जनवरी और जुला यहीं कारण है कि सभी courses की date sheet जारी की गई है लेकिन इकनुन ने यह option भी दिया है जो इस exemption को नहीं लेना चाहते हैं वह अपना exam भी दे सकते हैं वह examination के लिए जारी करेगी उसमें अपनी willingness दे और फर्वे 2021 में आप अपीर हो सकते हैं यह भी इनुन ने option दिया है तो यह details थी बहुत से students को बार-बार doubt हो रही थी कि इनुनने date sheet जारी क्यों कर दी भार-बार message आ रहे थे बार-बार comment आ रहे थे बार-बार whatsapp पे message आ रहे थे इसलिए हम upload करें आप लोगों तक पहुंच सकें